नमस्कार दोस्तों आज हम आपको सूजी के स्वादिष्ट खमन बनाना सिखाएंगे पहले कटोरी में एक निबू को निबू करस निखाल लें फिर उसमें चाज मिलाएंगे या चाज कुछ भी मिला लें हमने चाज मिलाया है अब इसके बाद इसके अंदर सूजी मिलाएंगे सूजी आप बारिक दरी-दरी या फिर मोटा दाने वाली भी ले सकते हैं अब इसमें एक अटोरी नाट के साब से मिला देंगे अब इसमें अच्छी तरह से सूजी को फेटेंगे इसको जब तक मिक्स करेंगे जब तक अच्छी तरह से गुल नहीं जाए अब इस तरह मिक्स कर लेंगे कि खाने वह बहुत सवाधिष्ट लगती है अब इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे अगर बेशन की जगह सूजी के भी खमन बच्छी तरह से मिलाने के बाद मगर इसमें इसमें थोड़ी सी चाच कम हो तो वह एड़ कर देंगे अब इसमें थोड़ी से सक्कर भी मिलाएंगे एक चम्मस सक्कर अब इसमें थोड़ा सा नमक भी एड़ करेंगे इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे अब इसे थोड़ी दे रखाने नियाने के बाद इसको अच्छी तरह से फेटेंगे फूल जाए जब यह अच्छी तरह से घुल जाए तब इसमें इसको ड़क के रख देंगे ताकि यह अराम से अराम से सूजी फूल जाए सूजी फूल जाए तब तक हम एक कड़ाई के अंदर पानी को रखेंगे पानी को रखके और इसको ड़क देंगे ताकि पानी में अच्छी तरह से अब इसमें आप एक चमच तेल एड़ कर दें या फिर गी ऑखना लेट गी या तेल कुछ पूल जाए हमने गी एड़ करें के अलाएग को तेल यहा जला इसमें रास जाए ऐसा भलता सोड़ा करीं कि तोरा दोल डाले और निकलेसे एक बटन में गी लगाके या तेल लगाके इससे क्या इच्छे तरफ है खमने के बाद में विकल भाद में मेटा सोरर तभी ढाले जब आप इसको हीट करने के लिए औस बरतन में रखना इसको इसपर्चे तोड़ी मिलची अब इस सोजी के गोल को जिस पतिल में पानी गरम करके रखा था उसमें रखा एक कटोरी को उल्टी रखके या इस तरह पानी परके इस खमन को उसके फरके क्योंकि ये खमन सोजी का गोल हमेशा भाप में ही पकता है ये इस तरह रखने के बाद में इसके अपर एक बड़ता रख दे ताकि यह भाब को बाहर नहीं निकले अब बार बार 15-20 मिन्ट बाद में इसको देखे कि यह पक गया या नहीं पक गया देखने के लिए आप इस तरह एक चाकू को उसमें रगाए अगर खमन उसमें से नहीं निकल रहा है तो इसका मतलब वह सही है अब इसके खमन के उपर दालने के लिए गोलती है तेल डाले उसमें थोड़ी की राई मिर्ची और निकी नेम के पत्ते का संख लगाएंगे उसके बाद में इसमें पानी डाल देंगे और इसका एक उबाल आने तक इंतिजार करेंगे इस पानी रिजमोल में आदी चमच शक्कर भी पतकते हैं ताकि यह खटा मीटा स्वाथ रहे अब इसको उबाल आने तक इसको गरम करेंगे जाए इसमें थोड़ा सा नमक भी एड़ कर देंगेर को अब इसको सुजी का खंबन तयार हो चुका है इसको इसथरह अगर यह रटेनी तो इसथरह चाकू चम्मच की साहिता से चाकु की साहिता इसको हटा दे और इस तरह उल्टा करने के बाद जो पानी का घूल मीटे पानी का घूल तैयार किया था वो इसमें इसके उपपर लगा दे, इससे क्या है न इसमें सुजी का जो मीठापन रहता है तोड़ा गिला गिला रहता है इसको पूरी तरह करने के बाद इसको अच्छे से सचा दे आप देख सकते हैं यह दिखने में ही कितना अच्छा लग रहा है खाने में तो और भी ज़्यादा टेस्टी है इसको सर्व करते हैं सुजी का कमन मन के तयार हो चुका है इसको अच्छी तरह से काट लें